हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपनी फेसबुक प्रोफाइल को लॉक कर सकते हैं और उसको अनलॉक कर सकते हैं। तो दोनों ही चीज़ें यहां पर मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप उसको लॉक कर सकते हैं और अगर आप वापस से उसको अनलॉक करना चाहें तो वो आप किस तरीके से कर सकते हैं। दोस्तों, फेसबुक प्रोफाइल को लॉक करने का ये फ़ायदा होता है कि मान लीजिए आप अगर नहीं चाहते हैं कि आपकी कोई भी फ़ोटो या फिर किसी भी प्रकार का कोई शेयर किया हुआ पोस्ट कोई भी अदर व्यक्ति देख सके, तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप उसको फेसबुक प्रोफाइल पर लॉक लगा लेते हैं तो केवल आपकी जो फ्रेंड लिस्ट में लोग ऐड हैं वही आपकी जो प्रोफाइल है, आपके द्वारा अपलोड किए हुए फ़ोटोज़ है, किसी भी प्रकार की जो चीज़ होती है वो केवल आपके जो फ्रेंड्स होते हैं वही देख पाएंगे। अदर कोई भी पर्सन आपकी लिस्ट में अगर ऐड नहीं है तो वो आपकी जो फेसबुक प्रोफाइल है उसको नहीं देख पाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर फेसबुक प्रोफाइल को लॉक करने का ये फ़ायदा होता है। तो अगर आप भी चाहते हैं अपनी फेसबुक प्रोफाइल को लॉक करना तो ये आप किस तरीके से कर सकते हैं, तो इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ। बिना स्किप करे शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को ध्यान से देखिएगा। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो के नीचे ये लाइक बटन होता है, दबाकर वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दीजिए। अगर आप इस चैनल पे नए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे ये लाल कलर का सब्सक्राइब बटन होता है, इसको दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में इस घंटी वाले बटन को ज़रूर से दबा दीजिए और ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिए। इससे क्या होगा कि जब भी कोई नई वीडियो आएगी तो वो आप सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए अब वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों, फेसबुक प्रोफाइल को लॉक करने के लिए सबसे पहले आपको आपके मोबाइल फ़ोन पर फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। फेसबुक ऐप को देख सकते हैं, यहाँ पर फेसबुक ऐप को मैं इस तरीके से ओपन कर रहा हूँ। जैसे ही आप फेसबुक ऐप को ओपन करेंगे तो इस तरीके से आपके सामने यहाँ पर आ जाता है। तो देख सकते हैं आप राइट साइड में ऊपर की तरफ ये जो तीन लाइन है इस पर आपको टच करना है। जैसे ही आप यहाँ पे टच करेंगे तो इस तरीके से यहाँ पर पहले नंबर पे ही आपका नाम दिखाया जाएगा। तो आपका जो नाम लिखा है इस पर आपको टच करना है। जैसे ही आप यहाँ पे टच करेंगे तो इस तरीके का आपका जो आईडी है, फेसबुक प्रोफाइल है, इस तरीके से आ जाती है। अब आप देखेंगे यहाँ पर आपका जो ऐड स्टोरी लिखा है ब्लू कलर से, इसके बाजू में यहाँ पर ये तीन बिंदी दिखाई दे रही हैं। ये जो थ्री डॉट है इस पर आपको इस तरह से टच करना है। जैसे ही आप यहाँ पे टच करेंगे इसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है लॉक प्रोफाइल, देख पा रहे हैं यहाँ पर आप कि लॉक प्रोफाइल लिखा है, इस पर आपको टच करना है। जैसे ही आप यहाँ पे टच करेंगे तो इस तरीके का पेज आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर नीचे की तरफ में आपको ब्लू कलर से मिल रहा है लॉक your profile. तो जैसे ही आप यहाँ पर लॉक your profile करेंगे इस तरीके से, तो यहाँ पर देखिए ये जो आपकी प्रोफाइल है यहाँ पर ये दिखा रहा है लॉक प्रोफाइल। तो देख सकते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ इसको रिफ्रेश करके। तो देख सकते हैं यहाँ पर लिखा आ रहा है योर प्रोफाइल is lock, यानी कि हमारी जो प्रोफाइल है वो लॉक हो चुकी है। और अगर आप इसको वापस से अनलॉक करना चाहें तो इसके लिए आपको वापस से ये जो थ्री डॉट दिखाई दे रहे हैं इस थ्री डॉट पे आपको टच करना है।
थ्री डॉट पे टच करने के बाद यहाँ पर देखेंगे अनलॉक प्रोफाइल लिखा है। अनलॉक प्रोफाइल पे आपको इस तरह से टच करना है। जैसे ही आप अनलॉक प्रोफाइल पे टच करोगे तो नीचे की तरफ आपको देखिए ऑप्शन मिल जाता है सी मोर ऑप्शंस। तो आपको यहाँ पर ये जो सी मोर ऑप्शन है एकदम लास्ट वाला, इस पर टच करना है। जैसे आप यहाँ पे टच करेंगे, इसके बाद देखिए यहाँ पर एकदम लास्ट में लिखा है अनलॉक your profile. तो यहाँ पर ये जो अनलॉक your profile लिखा है इस पर आपको टच कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे टच करेंगे तो इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। नीचे की तरफ में आना है, यहाँ पर देखिए लिखा है ब्लू कलर में अनलॉक your profile. तो यहाँ पर आप टच कर देंगे तो यहाँ पर ये आपकी जो प्रोफाइल है वापस से अनलॉक हो जाएगी। देख पा रहे हैं आप, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ रिफ्रेश करके। तो देखिए यहाँ पर ये जो प्रोफाइल है अनलॉक हो जाएगी। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर आप अपनी फेसबुक प्रोफाइल को लॉक कर सकते हैं और अगर आप इसको वापस से अनलॉक करना चाहें तो वो भी आप बहुत ही आसान तरीके से कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर आप अपनी फेसबुक प्रोफाइल को लॉक कर पाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये छोटा सा वीडियो आपको ज़रूर से पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो के नीचे ये लाइक बटन होता है, दबाकर वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे ये लाल कलर का सब्सक्राइब बटन होता है, दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में इस घंटी वाले बटन को ज़रूर से दबा दीजिए और ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिए। इससे क्या होगा कि जब भी कोई नई वीडियो आएगी तो वो आप सबसे पहले देख पाएंगे। तो अभी के लिए वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय माता दी।